पीसफुली डिमोलिशन ड्राइव शुरू हुआ, प्रिवेंशन के लिए फोर्स लगाई गई, अतिक्रमण की कार्रवाई के लिए जितनी फोर्स रिक्वायर्ड होती है वो लगाई गई, लेकिन कुछ अराजक तत्वों के द्वारा अनप्रोवोक्ड, अनहार्म्ड, अनटच्ड तरीके से पूरी कार्रवाई होने के बाद भी बड़ी मात्रा में with in half an hour इकट्ठा होकर हमारी जो टीमें हैं नगर निगम की, उन पर पहला अटैक किया गया पत्थरों के माध्यम
देवभूमि उत्तराखंड में कट्टरपंथी मुस्लिम दंगाइयों ने खुलेआम हिंसा कर फिर इस्लामी आतंक देश को दिखाया। आपको बता दें कि उत्तराखंड के हल्द्वानी में मुस्लिम कट्टरपंथियों की भीड़ ने आठ फरवरी को ऐसा उत्पात मचाया जिसमें कई लोगों की जान गई और सैकड़ों लोग घायल हुए। यह सब पूरी प्लानिंग के साथ किया गया, जिसका खुलासा भी देहरादून की डी एम कर चुकी।
से। मैंने आपको तीस तारीख की फुटेज दिखाई, किसी छत पर कोई पत्थर नहीं था। तो जिस दौरान ये सारी विधिक प्रक्रिया चल रही थी, जब हम सुनवाई कर रहे थे, माननीय उच्च न्यायालय सुनवाई कर रहा था, तो छतों पर पत्थर उस दौरान इकट्ठे करे गए। इसका मतलब it was planned कि जिस दिन भी डिमोलिशन ड्राइव होगी हम उस दिन इस तरह से फोर्सेस को अटैक करेंगे, इस तरह से डिमोरलाइज करने की कोशिश करेंगे स्टेट मशीनरी को।
लेकिन क्या आपको पता है कि एक वर्ष पहले इन इस्लामी आतंकियों को कोर्ट ने मानवीय आधार पर यह कहकर बचाया था कि सात दिनों में पांच हजार लोगों को कैसे विस्थापित कर सकते हैं। इस न्यायिक दोगलेपन का परिणाम आठ फरवरी को उसी गांव में गए सौ से अधिक पुलिस कर्मियों के गंभीर रूप से घायल होने के रूप में दिखा, जहां पुलिस पर पथराव कर पेट्रोल बम फेंके गए। बचाव में छुपे पुलिस कर्मियों को जिंदा जलाने का प्रयास किया गया, थाना जला दिया गया, पुलिस और नगर निगम की गाड़ियां फूंक दी गई। वजह, कट्टरपंथियों के सरकारी जमीन के अतिक्रमण को रोकना। वहीं अतिक्रमण जिसके पीछे छिपा है उत्तराखंड का डेमोग्राफिक चेंज। धर्मनगरी हरिद्वार से लेकर चारधाम यात्रा मार्गों से लगे क्षेत्रों में जिस तरह से मुस्लिम जनसंख्या बढ़ रही है, इस संबंध में कुछ समाज शास्त्रियों ने कई बार चेतावनी भी दी है कि मुस्लिमों की बढ़ती संख्या कहीं उत्तराखंड को कश्मीर ना बना दे। हरिद्वार, उधम सिंह नगर, देहरादून व नैनीताल ऐसे जिले हैं जहां परिवर्तन अधिक देखने में सामने आए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की खबरों में लगातार बताया गया है कि उत्तराखंड का पहाड़ी क्षेत्र पलायन की मार से जूझ रहा है और यहां आकर बसने वालों में अधिकांश बांग्लादेशी और रोहिंग्या हैं, जिन्हें पी एफ आई ने बसाया है। कुछ रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि कांग्रेस की सरकार की मेहरबानियों के कारण रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुस्लिमों ने पिछले दस से ग्यारह वर्षों में यहां न सिर्फ ताबड़तोड़ जमीनें खरीदी, बल्कि उनकी बसावट बड़ी तेजी से बढ़ी है। धर्मनगरी हरिद्वार को ही ले ले तो हरिद्वार के हर की पौड़ी क्षेत्र को छोड़कर अन्य क्षेत्रों में उसका हिंदू धर्मनगरी जैसा स्वरूप सीमित होता जा रहा है।
हर की पौड़ी व उसमें लगे क्षेत्र को छोड़कर अन्य क्षेत्रों में समुदाय विशेष की तेजी से हो रही बसावट एक बड़ी चुनौती के रूप में सामने आई है। इसी तरह की स्थिति चार धाम वाले जिलों चमोली, रुद्रप्रयाग व उत्तरकाशी के यात्रा वाले मार्गों पर भी देखी जा सकती है। इन क्षेत्रों में विभिन्न व्यवसायों के नाम पर समुदाय विशेष के व्यक्तियों की संख्या बढ़ रही है और साथ ही वहां भूमि खरीद कर रहने भी लगे हैं। वहीं मैदानी स्वरूप वाले चार जिलों में जनसंख्या बदलाव अधिक देखे गए हैं। हरिद्वार, उधम सिंह नगर, देहरादून व नैनीताल जिलों में मैदानी क्षेत्रों की जनसंख्या के आंकड़ों को देखें तो वहां मुस्लिम जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। इस जनसंख्या बदलाव की धरातलीय स्थिति का आकलन करें तो यह वास्तविकता के करीब नजर आती है। वर्ष दो हज़ार एक की जनगणना के अनुसार राज्य में मुस्लिम जनसंख्या दस लाख बारह हजार एक सौ इकतालीस थी, जिसमें से पिचानवे लाख आठ हजार चार सौ दस लोग मैदानी और तिरपन हजार सात सौ इकतीस पर्वतीय क्षेत्र में रह रहे हैं। वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में मुस्लिम जनसंख्या बढ़कर चौदह लाख छह हजार आठ सौ पच्चीस हो गई, जिसमें मैदानी क्षेत्र की जनसंख्या तेरह लाख तिरतालीस हजार एक सौ पचासी और पर्वतीय क्षेत्र की तिरसठ हजार चार सौ चालीस थी। बता दें कि नवंबर दो हज़ार में जब उत्तराखंड राज्य का गठन हुआ था तो मुस्लिमों की आबादी केवल एक पॉइंट पांच प्रतिशत थी। नहीं, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में बढ़कर तेरह दशमलव नौ पांच प्रतिशत हो गई, यानी ग्यारह वर्ष में बारह दशमलव पांच प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, जबकि इसकी तुलना में हिंदुओं की जनसंख्या में मामूली सी ही वृद्धि हुई। वर्ष दो हज़ार ग्यारह के बाद का मुस्लिमों की जनसंख्या में वृद्धि को लेकर आधिकारिक आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, लेकिन जानकारों का कहना है कि जनसंख्या बढ़ने के साथ इस रफ्तार में कमी के कोई संकेत नहीं है। अब देखना होगा कि आने वाले समय में सरकार उत्तराखंड में बढ़ते कट्टरपंथियों के मंसूबों को खत्म कर पाती है
हमने अपने नौजवानों को कंट्रोल किया हुआ है, अगर कंट्रोल से बाहर हो गए तो हुकूमत के लिए बड़ी दिक्कतें पेश आ जाएंगी।
या फिर कोई नया कश्मीर जन्म लेगा। देखते रहिए report Bharat. धन्यवाद।
ऐसे और वीडियो देखने के लिए report Bharat को सब्सक्राइब करें।